हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे गाइस। तो Mi News की एक और नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। तो आज की वीडियो में गाइस हमारे पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है HyperOS के नए अपडेट्स के रिगार्डिंग, बग ट्रैकर के रिगार्डिंग, नए फोन्स के रिगार्डिंग और कुछ इंपॉर्टेंट tech news के बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं। इसलिए गाइस Video Ko Pura Dekhea, एंड तक देखना, वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। बट अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो यार, चैनल को सब्सक्राइब करो, Video Ko Like करो, ताकि फ्यूचर में भी आपको ऐसी कमाल की इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती रहे। तो सबसे पहले गाइस हम लोग बात करते हैं, तो यहाँ पे गाइस एक नया वीपीएन अनाउंस किया है। किसने अनाउंस किया है? गूगल ने। जी हाँ गाइस, गूगल अपना नया वीपीएन लेके आ रहा है, जिसके रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिलती है। सबसे पहले कुछ सोर्सेज भी यहाँ पे निकल के आए हैं सामने, जहाँ पे आपको बिल्ट इन वीपीएन देखने को मिलेगा पिक्सल डिवाइसेस में। पहले आपको Vpn by Google वन देखने को मिलता था, बट अब आपको सिर्फ गूगल देखने को मिलेगा। और ये गाइस प्ले स्टोर पे भी रोल आउट किया जाएगा, जिसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है। Vpn by Google वन जो कि ऑलरेडी शट डाउन हो चुका है 20 जून को, अब उसको रिप्लेस किया जाएगा Vpn by Google, जिसको प्ले स्टोर के अपडेट के साथ रोल आउट कर दिया जाएगा। तो आपके फोन में भी गाइस वीपीएन अवेलेबल करवाया जाएगा अगर आपका फोन एंड्रॉइड है तो। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस HyperOS के अपडेट्स के बारे में, जहां पे आपको सबसे पहले देखने को मिलता है redmi note 11 India के लिए रोल आउट किया गया है HyperOS का 1.0.2.0 का ऑफिशियल इंडियन स्टेबल अपडेट, जिसका साइज अराउंड 400 MB का था और इसमें गाइस देखने को मिला था लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच जून का। उसी के साथ guys Redmi Note 11 Pro Plus के लिए भी गाइस ग्लोबल में रोल आउट किया गया उनका सेकंड HyperOS का अपडेट, HyperOS का 1.0.3.0 का अपडेट, जिसके लिंक्स अवेलेबल हो चुके हैं। उसी के साथ गाइस Poco F4 के लिए भी गाइस ग्लोबल में रोल आउट किया गया HyperOS का 1.0.2.0 का अपडेट, इसकी भी guys official recovery ROM available करवा दी गई है। उसी के साथ गाइस इंडिया के लिए रोल आउट किया गया Redmi Note 12 Pro और Redmi Note 12 Pro Plus 5G के लिए HyperOS का 1.0.3.0 का अपडेट, और इसको गाइस पब्लिक रिलीज कर दिया गया है और इसके जो ऑफिशियल OTA links हैं वो भी अवेलेबल हो चुके हैं, जो कि आपको मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे। उसी के साथ गाइज आपको देखने को मिलता है यहाँ पे Poco M6 Pro 5G और redmi 12 5G के लिए भी गाइज इंडिया के लिए अर्ली स्टेज पे रोल आउट किया गया HyperOS का 1.0.5.0 का अपडेट, जिसका साइज 150 MB का था, बट इसको भी गाइज लेटेस्ट जून का सिक्योरिटी पैच देखने को मिला है। उसी के साथ गाइज नेक्स्ट आपको देखने को मिलता है Redmi Note 11 Pro Plus 5G, जिसके लिए भी गाइज सेकंड HyperOS का अपडेट रोल आउट किया गया HyperOS का 1.0.3.0 का अपडेट, इसकी भी इसकी भी जो ऑफिशियल रिकवरी रोम है गाइज वो अवेलेबल हो चुकी है। उसी के साथ Redmi Note 13 5G के लिए भी गाइज इंडिया में रोल आउट किया गया HyperOS का 1.0.8.0 का ऑफिशियल इंडियन स्टेबल अपडेट, इसका जो साइज था वो 324 MB का था और इसमें आपको मई का सिक्योरिटी पैच देखने को मिला है, जो कि काफी गलत बात है। बट Redmi Note 13 Pro के लिए भी गाइस जो HyperOS का अपडेट आया था 1.0.8.0 का अपडेट, उसमें भी मई का ही सिक्योरिटी पैच था। उसी के साथ Xiaomi 11i और Xiaomi 11i Hypercharge के लिए भी गाइस नया अपडेट रोल आउट कर दिया गया है HyperOS का 1.0.3.0 का अपडेट 377 MB का है गाइस और इसमें आपको जून का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल रहा है। इसके भी गाइस जो ऑफिशियल लिंक्स हैं वो अवेलेबल हो चुके हैं, बट अभी स्टेबल बीटा वाले अवेलेबल नहीं हुए हैं। उसी के साथ गाइस Redmi Note 13 Pro को अराउंड दो वीक पहले HyperOS का 1.0.8.0 का अपडेट देखने को मिला, जिसमें मई का सिक्योरिटी पैच था। बट यहाँ पे गाइस आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि HyperOS का 1.0.9.0 का update official global stable update roll out किया गया है, जिसका साइज 620 MB का है।
और ये अपडेट भी गाइस redmi note 13 pro और poco x6 users के लिए रोल आउट किया गया है और इसके भी गाइस जो ऑफिशियल लिंक्स हैं वो अवेलेबल हो चुके हैं। तो यहाँ पे गाइस मेजोरिटी बहुत सारे अपडेट्स इस वीक अराउंड दो वीक के अंदर रोल आउट किए गए इंडिया में, ग्लोबल में, जो कि सारे ही प्रीमियम अपडेट्स हैं। वैसे मेजोरिटी अपडेट्स के रिगार्डिंग मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, इनके जो लिंक्स हैं वो आपको मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो सिंपली आप लोग टेलीग्राम पे जाके चेकआउट कर सकते हो। टेलीग्राम पे आपने सर्च करना है tech Stoker, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल देखने को मिल जाएगा, जिसको आप लोग सिंपली ज्वाइन कर सकते हो। उसके बाद गाइस बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। तो Xiaomi ने गाइस अनाउंस किया है redmi note 13 pro का एक स्पेशल एडिशन। यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो गाइस कि आज इसको लॉन्च कर दिया गया है redmi note 13 pro 5G, वो भी गाइस आपको रेड कलर में देखने को मिलता है, जिसके ऑलरेडी डेढ़ मिलियन यूनिट सोल्ड हो चुके हैं ग्लोबली। यहाँ पे आपको ये वेरिएंट देखने को मिलता है स्नैपड्रैगन 7s जेन 2 के साथ, एमोलेड डिस्प्ले, 200 एमपी का कैमरा, गोरिल्ला ग्लास विक्टस आपको देखने को मिलता है। ओवरऑल जो स्पेसिफिकेशन है वो सेम है, बस कलर डिफरेंट किया गया है। तो ये भी गाइस ऑफिशियली अभी लॉन्च हो चुका है, आप लोग चाहो तो जाके चेकआउट कर सकते हो, बाय करने का मन है तो कर सकते हो। वैसे इस प्राइस रेंज में ऑलरेडी बेटर ऑप्शंस आ चुके हैं मार्केट में। बाकी आपका इसके ऊपर क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस कि आप लोगों को पता है कि स्नैपड्रैगन की जो नई चिपसेट है Snapdragon 8 Gen 4 guys officially announce कर दी गई है। तो कौन कौन से फ़ोन होने वाले हैं गाइस जिनके साथ इसको लॉन्च किया जाएगा? तो डिजिटल चैट स्टेशन ने गाइस ऑफिशियली कंफर्म किया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि first batch of Snapdragon 8 Gen 4 powered smartphone, सबसे पहले Redmi K80 Pro, iQOO 13, OnePlus 13, Realme GT 7 Pro इसको अनाउंस किया गया है। और अभी गाइस और भी बहुत सारे फ़ोन्स हैं जो कि अपकमिंग डेज में आने वाले हैं, उनके नाम से यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहे हैं, बट ये जो आपको नाम देखने को मिले हैं वो कंफर्म है। और क्लियर कर दूंगा इसके Redmi K80 Pro के साथ आपको HyperOS 2.0 भी देखने को मिलने वाला है, इसकी भी कंफर्मेशन हो चुकी है, क्योंकि ये भी गाइस Xiaomi की 15 सीरीज के बाद ही देखने को मिलेगा। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है गाइस कि आपको नए प्रोसेसर के साथ HyperOS 2.0 भी देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस, गूगल ने काफ़ी सारे जो यूट्यूब प्रीमियम्स हैं उनको कैंसिल कर दिया है, जिसके रिगार्डिंग यहाँ पे इन्होंने एक मेल भेजी है जिसका स्क्रीनशॉट आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, जहाँ पे आपको देखने को मिलता है Google cancel YouTube premium subscription for VPN work around users. YouTube ने अपने जो प्रीमियम सब्सक्रिप्शन है वो कैंसिल कर दी गई है उन यूजर्स के लिए जो कि वीपीएन यूज करते थे अदर रीजंस में, जैसे according to the Reddit many users have their membership cancel because of the use VPN to hide their location and access low prices, like like तीन डॉलर वो प्राइस पे कर रहे थे और आपको गाइस यूट्यूब प्रीमियम देखने को मिल रहा था, जबकि उनका जो एक्चुअल प्राइसेस था उस कंट्री में, उस रीजन में वो अराउंड चौदह डॉलर था। तो वीपीएन लगा के लोग, जैसे मान लो उन्होंने इंडिया का सर्वर हैक किया तो दो डॉलर के अराउंड उनको गाइस यूट्यूब प्रीमियम देखने को मिल जाता था। फिर वो वीपीएन शिफ्ट करते थे एंड then उनका जो यूट्यूब है गाइस वो नॉर्मली चलता था। वो टेक्निकली एक बग था जिसको फिक्स कर दिया गया है। उसके बाद बात करते हैं बग रिपोर्ट के बारे में। तो Xiaomi की जो वीकली बग रिपोर्ट है गाइस वो आ चुकी है सामने। तो इस बार गाइस आपको देखने को मिलती है डेट तेईस तारीख आज ही आई है, वॉल्यूम 155 आपको देखने को मिलता है, जिसमें इस बार गाइस हाईलाइट फीचर माना गया है एनएफसी इश्यूज, जो कि ऑफिशियली डिनोट किया गया है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं वीकली रिपोर्ट में। सबसे पहले गाइस जो बैंक्स ऐप ओपन नहीं हो पा रही है, यूके बैंक ऐप खासकर इन्होंने बताया है, जो कि काफ़ी सारे डिवाइस, ऑलमोस्ट सारे डिवाइसेस में इश्यूज आ रहा है, उस पर अभी काम चल रहा है। एनएफसी वर्क नहीं कर रहा redmi note 13 pro Plus में, जो कि स्पेशल वर्जन है HyperOS का 1.0.3.0, इसको अभी तक एनालाइज नहीं किया गया है, तो अपकमिंग डेज में इसको फिक्स कर दिया जाएगा। उसके बाद जो इशू अपकमिंग डेज में फिक्स होने वाले हैं वो आपको देखने को मिलता है कि सिस्टम यूआई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा Xiaomi 14 में, और Xiaomi 14 Ultra में गाइस MI लोगो स्टक कर जा रहा है। आप लोग देख सकते हो ना Xiaomi 14 Ultra मतलब सबसे प्रीमियम फोन में भी गाइस बग्स देखने को मिल रहे हैं, जो कि बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। और इस बार गाइस जो बग रिपोर्ट है उसमें काफ़ी लिमिटेड फोन्स के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन दी गई है, काफ़ी बग्स कम है। इसका रीज़न ये है गाइस कि अभी जो हाल ही में मोस्टली अपडेट रोल आउट हुए हैं redmi note 13 को, 11 को, 10 को भी, redmi note 10s को भी, ये सभी जो अपडेट्स हैं ऑलमोस्ट जिनको भी मिले हैं ये सारे के सारे बग फिक्सेस वाले ही अपडेट्स थे। तो अभी इनकी टेस्टिंग चल रही है, तो नेक्स्ट मंथ कंफर्म आपको बहुत सारे बग्स के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, जो कि अभी तक ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं किए गए हैं। तो मैं भी गाइस वेट कर रहा हूँ अपकमिंग डेज में। बाकी आपका इसके ऊपर क्या ओपिनियन है, आप आपके फोन में इनमें से कोई बग देखने को मिल रहा है कि नहीं, कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। सो आज के लिए गाइस बस यही न्यूज़ थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है यार, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि फ्यूचर में भी गाइस आपके लिए ऐसे कमाल की इन्फॉर्मेशन मैं ला सकूँ। So guys thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।